Hello friends, welcome to my study channel. दोस्तों आज मैं उत्सर्जन तंत्र यानी एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंतर्गत वृक्क यानी Kidney की संरचना के बारे में बताऊंगी। जैसे कि दोस्तों इसके अंतर्गत नेफ्रॉन क्या है, कैसे नेफ्रॉन से मूत्र का शुद्धिकरण यानी छाना जाता है और कैसे सब चीज अवशोषित होने के बाद यहाँ पे मूत्र का निर्माण होता है, यूरिन का निर्माण होता है, इसी के बारे में डिटेल में बताऊंगी। इस वीडियो को देखने के बाद नेफ्रॉन और Kidney के बारे में कोई भी डाउट आपको नहीं रह जाएगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। एंड दोस्तों उत्सर्जन तंत्र क्या है और उत्सर्जी पदार्थ क्या होते हैं, उत्सर्जी अंग कौन कौन से हैं, इसके बारे में मैं उत्सर्जन तंत्र के पहले वाले वीडियो में बता चुकी हूँ। तो दोस्तों कहना चाहूंगी कि यदि आप Physical education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year M C Q questions के बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं आज के टॉपिक वृक्क यानी Kidney क्या है। जैसा कि दोस्तों Kidney में वृक्क नलिका यानी नेफ्रॉन होती है। यही नेफ्रॉन मूत्र का निर्माण करती है और इस निर्माण करके उसका संग्रह कहाँ करती है, मूत्राशय में यानी कि यूरिनरी ब्लेडर में करती है। और मूत्र का रंग जो है पीला होता है और यह पीला रंग किसके कारण होता है दोस्तों, यूरोक्रोम के कारण, ठीक है। और यूरोक्रोम को मूत्र का पिगमेंट यानी वर्णक भी बोला जाता है। और दोस्तों मूत्र का पी एच मान कितना होता है, छह होता है, यानी यह अम्लीय होता है, ठीक है। और दोस्तों इसमें मूत्र में क्या क्या होता है दोस्तों, इसमें जल अधिक होता है, इसके अतिरिक्त यूरिया, अमोनिया, यूरिक अम्ल और कुछ लवण होते हैं। और दोस्तों सामान्य मनुष्य चौबीस घंटे में डेढ़ लीटर मूत्र उत्सर्जित करता है। एंड दोस्तों चौबीस घंटा में सौ से एक सौ चालीस लीटर मूत्र का निर्माण होता है। अब बात करेंगे मूत्र के उत्सर्जन भाग कौन कौन से होते हैं दोस्तों, वृक्क के उत्सर्जन भाग। तो इसमें दो Kidney होता है और दो मूत्र नलिकाएं यानी जिसे यूरेटर्स कहते हैं, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। और एक मूत्राशय होता है जहां पे मूत्र आके इकट्ठा होता है बाहर निकलने के पहले, तो उसे कहते हैं यूरिनरी ब्लेडर।
और इसका अंतिम भाग होता है मूत्र नली यानी यूरेथ्रा, जिससे मूत्र को बाहर निकाला जाता है। एंड दोस्तों हम बेसिक जानकारी तो ले लिए, अब बात करते हैं वृक्क। जैसा कि दोस्तों वृक्क सेम के बीज जैसा उदर गुहा में कशेरुक दंड यानी रीढ़ हड्डी के इधर उधर कमर के जरा ऊपर होता है। इसकी लंबाई दस से तेरह सेंटीमीटर, चौड़ाई छह सेंटीमीटर, वजन डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम। और दायां वृक्क बाएं वृक्क की अपेक्षा कुछ नीचे होता है। वृक्क के चारों ओर पाई जाने वाली झिल्ली को क्या कहते हैं? पेरिटोनियम झिल्ली। ठीक है, इसको विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। वृक्क के यानी Kidney के चारों तरफ कौन सी झिल्ली पाई जाती है? पेरिटोनियम झिल्ली। दोस्तों इसका बाहरी किनारा उत्तल यानी उभरा हुआ होता है एंड भीतरी किनारा अवतल यानी धंसा हुआ होता है। मूत्र नलिका यहीं से यानी यूरेटर निकलता है। एंड दोस्तों जो धसे हुए स्थान को हाइलम कहते हैं। अब वृक्क की वाहिकाओं का प्रवेश और निकास हाइलम पर ही होता है। प्रत्येक वृक्क के शिखर पर यानी वृक्क के ऊपर एड्रिनल ग्रंथि स्थित होती है। दायां वृक्क अपेक्षा की छोटा और मोटा होता है। वृक्क से निकलकर पतली नली थैलीनुमा गुहा में खुलती है और पतली नली को यूरेटर यानी कि मूत्र नली और थैलीनुमा को यूरिनरी ब्लेडर मूत्राशय कहा जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों वृक्क की संरचना के बारे में। जैसा कि दोस्तों यह चारों ओर तंतुमय संयोजी का महीन खोल जिसे वृक्क खोल रीनल कैप्सूल कहते हैं उससे घिरा रहता है इसके चारों ओर। इसके बाहर एडिपोज कैप्सूल होता है। कैप्सूल के नीचे Kidney पदार्थ गहरे रंग का होता है। दोस्तों Kidney के तीन भाग होते हैं, रीनल कॉर्टेक्स, रीनल मेडुला, शीर्ष गुहा, रीनल पेल्विस। रीनल कॉर्टेक्स जो होती है वो बाहरी भाग है, बाहरी भाग को कॉर्टेक्स बोला जाता है। यह गहरे लाल रंग का ग्लोमेरुलस एवं बोमेन्स कैप्सूल संपुट यहाँ पे उपस्थित होता है। ग्लोमेरुलस और बोमेन्स संपुट क्या है यहाँ इसी वीडियो में आगे चलकर आप समझ जाएंगे। एंड दूसरा पार्ट होता है, दूसरा भाग रीनल मेडुला जो भीतरी भाग होता है, इसमें संग्रह नलिकाएं होती है। यह वृक्क नलिका हेनले लूप का लूप अवस्थित होता है यानी नेफ्रॉन होता है। तीसरा भाग होता है शीर्ष गुहा यानी रीनल पेल्विस। यह सबसे अंदर की ओर खोखला कक्ष होता है। वृक्क में बना मूत्र जो होता है वह मूत्रवाहिनी में जाने से पूर्व इसी में एकत्रित होता है। मूत्रवाहिनी यानी कि यूरेटर में जाने से पहले इसी में एकत्रित होता है। अब बात करते हैं दोस्तों जो मूत्र का निर्माण करता है वृक्क नलिका, जिसे नेफ्रॉन कहते हैं, जहाँ पे रक्त का रक्त को छाना जाता है, उसका शुद्धिकरण किया जाता है। तो दोस्तों नेफ्रॉन जो होता है वह लंबी, महीन व कुंडलित नलिका होती है। नेफ्रॉन जो है वृक्क की रचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई होती है, ये ध्यान में रखिएगा। प्रत्येक वृक्क में लगभग दस लाख तीस हजार नेफ्रॉन होते हैं। अब बात करते हैं नेफ्रॉन के सभी भागों की, इसकी संरचना की। तो नेफ्रॉन के निम्न भाग होते हैं। पहला है मालपीघियन कोश। जैसे कि दोस्तों नेफ्रॉन यानी कि वृक्क नलिका का प्रारंभ प्यालेनुमा रचना से होती है, जिसे बोमेन्स कैप्सूल कहते हैं। यह इस स्क्वैमस एपिथेलियम से आस्तरित होता है। बोमेन्स कैप्सूल जो होता है वृक्क के कॉर्टेक्स का यानी बाहरी भाग होता है। और दोस्तों बोमेन्स कैप्सूल के भीतर अभिवाही यानी अफ्रिएंट, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, अभिवाही यानी अफ्रिएंट तथा अपवाही एफ्रिएंट धमनिकाएं यानी आर्टरीज कीट कोशिकाओं का गुच्छा होता है और इसी गुच्छे को ग्लोमेरुलस कहते हैं और इसी में रक्त छनता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेफ्रॉन की ग्लोमेरुलस में ही रक्त छनता है, फिल्टर होता है। इसमें रक्त अभिवाही धमनिका द्वारा पहुंचता है। ठीक है, वृक्क में रक्त किसके द्वारा पहुंचता है? अभिवाही धमनिका द्वारा, जिसका व्यास बड़ा होता है। ध्यान में रखिएगा, कई बार यह क्वेश्चन पूछा हुआ है कि वृक्क में रक्त कहाँ किसके द्वारा पहुंचता है, तो अभिवाही धमनिका द्वारा यानी एफ्रिएंट धमनी द्वारा, आर्टिकल्स द्वारा। एंड बोमेन्स कैप्सूल तथा ग्लोमेरुलस मिलकर मालपीघियन कोश बनाते हैं। यही बोमेन्स कैप्सूल तथा ग्लोमेरुलस मिलकर मालपीघियन कोश बनाते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट भाग है, इसके बाद इसी प्यालेनुमा संरचना जो मालपीघियन कोश होता है, बोमेन्स कैप्सूल होता है, उसी से मूत्रनलिका नेफ्रॉन का स्रावी भाग होता है। तो दूसरा भाग है मूत्रनलिका यानी नेफ्रॉन का स्रावी भाग।
ठीक है, तो इसमें बोमेन्स कैप्सूल के नीचे का भाग, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, बोमेन्स कैप्सूल के नीचे का भाग जो ग्रंथिल या सिलिएटेड एपिथेलियम से आस्तरित होता है, से एक पतली नलिका निकलती है जिसे नेफ्रॉन नलिका कहते हैं। यह आगे चलकर बहुत लंबा कुंडलित हो जाती है, जैसा कि चित्र में देख रहा है। और इस नेफ्रॉन नलिका के चारों तरफ रक्त कोशिकाएं होती हैं, यानी कि यह नेफ्रॉन नलिका चारों तरफ से रक्त नलिकाओं से घिरा होता है। और यह एक और अभिवाही धमनिका यानी कि एफ्रिएंट आर्टिकल्स एंड एक और अपवाही धमनिका यानी वृक्क शिरा यानी रीनल रीनल वेन से जुड़ी रहती है। इसके तीन भाग होते हैं। मूत्र नलिका यानी कि नेफ्रॉन का स्रावी भाग जो होता है, इसके तीन भाग होते हैं: समीपस्थ कुंडलित नलिका, हेनरे लूप और दूरस्थ कुंडलित नलिका। समीपस्थ कुंडलित नलिका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबल्स, यह नेफ्रॉन का बोमेन कोश से निकलने वाला जो बोमेन्स कैप्सूल जो होता है उससे निकलने वाला कुंडलित भाग होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। बोमेन्स कैप्सूल जो दिख रहा है उससे जस्ट बाद जो नलिका निकली है वही समीपस्थ कुंडलित यानी कि उसके समीप है, इसलिए समीपस्थ कुंडलित नलिका बोला गया है। तो यह नेफ्रॉन का बोमेन्स कैप्सूल से निकलने वाला कुंडलित भाग काफी मो, मोटी नलिका होती है, ठीक है। और दूसरा भाग होता है हेनरे लूप, जो यू के आकार का होता है, ठीक है। नेफ्रॉन का मध्य भाग होता है जो यू के आकार का होता है। यह अवरोही लूप यानी डिसेंडिंग लूप वह अवरोही लूप यानी असेंडिंग लूप से बना होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। आरोही लूप ऊपर उठकर बोमेन्स कोश के समीप से होते हुए दूरस्थ नलिका में खुलता है, ठीक है। अब बात अब तीसरा भाग है दूरस्थ कुंडलित नलिका। यह जो है नेफ्रॉन नलिका का अंतिम भाग होता है। फिर यह सीधी होकर वृक्क के मेडुला में प्रवेश करती है
और संग्रह नलिका यानी कलेक्टिंग ट्यूब में खुलती है। यानी कि दूरस्थ कुंडलित नलिका जो है अंत में मेडुला में प्रवेश करके संग्रह नलिका यानी कलेक्टिंग ट्यूब में खुलती है। ठीक है।
और
पहला भाग हमने पढ़ा मालपीघियन कोश, दूसरा मूत्र नलिका या नेफ्रॉन का स्रावी भाग, और तीसरा है मूत्र नलिकाएं यानी कि यूरेटर्स। यह जैसा कि दो मूत्र नलिकाएं होती हैं जैसे पतली पतली दिख रही हैं, जो यूरिनरी ब्लेडर यानी मूत्राशय से जुड़ी रहती है, वृक्क से मूत्र को ला करके मूत्राशय यानी यूरिनरी ब्लेडर में इकट्ठा करती हैं। तो यूरेटर्स यानी मूत्र नलिकाएं, दो मूत्र नलिका दस से बारह इंच लंबा होता है, आधा इंच से कम गोला यानी व्यास होता है। Kidney से ब्लेडर की सतह के पीछे यहाँ पे होता है जैसा कि दिख रहा है। फिर आता है मूत्राशय यानी कि यूरिनरी ब्लेडर, जहाँ पे मूत्र आके इकट्ठा होता है बाहर निकलने से पहले। यह पिचकने फूलने वाला थैला होता है, खाली होने पर पिचक जाता है और मूत्र से भरने पर फूल जाता है। मूत्र को शरीर से बाहर निकालने से पूर्व यहाँ पे मूत्र इकट्ठा होता है। अंतिम भाग होता है मूत्र मार्ग यानी मूत्र नली यूरेथ्रा, जिससे होकर मूत्र ब्लेडर यानी मूत्राशय से शरीर के बाहर निकलता है। तो दोस्तों हमने वृक्क यानी Kidney के बारे में पूरा संरचना पढ़ा और इसमें जो नेफ्रॉन होता है यह मूत्र का निर्माण करता है, यह हमने जाना, और इसके कितने भाग होते हैं ये हमने जाना, और अंत तक कैसे स्रावित होता है मूत्राशय से मूत्र नली यूरेथ्रा तक, इसको हमने जाना। तो दोस्तों I hope कि आपको समझ में आया होगा। एंड दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि मूत्र का निर्माण कैसे होता है, यानी ब्लड का फिल्ट्रेशन कैसे होता है और अंत में कैसे वह मूत्र बन जाता है, यानी कि मूत्र निर्माण के तीन विधियों को हम जानेंगे, ultra filtration, reabsorption and secretion के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, और जिस भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए मुझे कमेंट में जरूर बताइए। और दोस्तों सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए रेगुलर बेसिस पे। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।